Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में हम December first वीक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। तो जो भी एस्पिरेंट्स हमारे Daily current affairs नहीं देख पाए हैं वो इस वीडियो के थ्रू अपने Current Affairs कवर कर सकते हैं। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की।
What is India's rank in the latest FIFA Men's Football Ranking 2020? The correct answer is option A. तो नवीनतम फीफा पुरुष फुटबॉल रैंकिंग 2020 में भारत की रैंक है 104। इससे पहले अक्टूबर 2020 में भारत की रैंक थी 108 और सितंबर 2020 में भारत की रैंक रही 109। फ्रेंड्स, फीफा का हेडक्वार्टर्स है ज्यूरिक इन स्विट्जरलैंड और यहाँ के प्रेसिडेंट हैं, फीफा के प्रेसिडेंट हैं जियानी इन्फेंटिनो। और ये है फ्रेंड्स टॉप फाइव कंट्रीज। बेल्जियम इसमें टॉप पर है, फिर France, Brazil, England and then Portugal. साथ ही फ्रेंड्स इंडिया और केन्या इन दोनों की ही रैंक 104 है क्योंकि इन दोनों के सेम पॉइंट्स हैं। और हाल ही में ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन इन्होंने अपना न्यू मोटो लॉन्च किया है, इंडियन फुटबॉल फॉरवर्ड टुगेदर। तो ये भी Current Affairs में है। Recently, Prime Minister Narendra Modi reviewed the vaccine development and manufacturing process for COVID-19 at which among the following places? The correct answer is option D. तो फ्रेंड्स, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोविड नाइन्टीन के लिए वैक्सीन विकास और निर्माण प्रक्रिया की समीक्षा की है। ये समीक्षा की है इन्होंने सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो कि पुणे में है, जायडस बायोटेक पार्क जो कि अहमदाबाद में है और भारत बायोटेक फैसिलिटी जो कि हैदराबाद में है। इन तीनों जगह पर इन्होंने वैक्सीन के जो निर्माण है उससे जुड़ी बातों पर समीक्षा की है। साथ ही फ्रेंड्स ये भी याद रखना, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक मिशन कोविड सुरक्षा ये लॉन्च किया है और इसके लिए 900 करोड़ रुपए का एक पैकेज भी जारी किया है। तो क्वेश्चन इस तरह से भी बन सकता है, चार ऑप्शन आपको दे दिए गए हों और पूछा गया हो कि कौन सा मिशन लॉन्च किया गया है, तो यहाँ से वर्ड आपके आगे पीछे किए जा सकते हैं। तो याद रखना मिशन कोविड सुरक्षा। Which word has been named the Cambridge Dictionary's Word of the Year 2020? The correct answer is option C. तो फ्रेंड्स क्वारंटीन इस शब्द को कैम्ब्रिज डिक्शनरी के वर्ड ऑफ द ईयर 2020 के रूप में नामित किया गया है और इन्होंने इसको इस तरह से डिफाइन किया है, a specific period of time in which a person or animal that has a disease or may have one must stay or be kept away from others in order to prevent the spread of the disease. ये आप सभी जानते होंगे क्वारंटीन का मतलब। साथ ही फ्रेंड्स अगर कॉलिंस डिक्शनरी की बात करें तो इन्होंने वर्ड ऑफ द ईयर चुना है लॉकडाउन को।
साथ ही फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखिए, आप कई बार सुनते आ रहे होंगे नोवेल कोरोना वायरस। तो फ्रेंड्स ये नोवेल कोरोना वायरस का मतलब क्या होता है? कोरोना वायरस तो आप समझ गए, लेकिन इसके आगे जो नोवेल जुड़ा है इसका क्या मतलब है? तो फ्रेंड्स ऐसी कोई बात या ऐसी कोई, ऐसी कोई बात या फिर ऐसा कोई इंसिडेंट जो पहले कभी ना हुआ हो, ना पहले सुना गया हो और ना ही कभी देखा गया हो, तो उसको कहते हैं नोवेल। तो जैसे कि ये कोरोना वायरस है, है ना, तो जो ये कोविड नाइन्टीन है ये कोरोना वायरस का एक नया स्ट्रेन है जो प्रीवियसली ह्यूमंस में आइडेंटिफाइड नहीं किया गया है, इसलिए इसको नोवेल कोरोना वायरस बोला गया है, क्योंकि ये ना तो पहले कभी देखा गया है ना कभी सुना गया है इसके बारे में, ना ही इसको कभी, अ, किसी ह्यूमन में, अ, ट्रांसमिट होते हुए देखा गया है। Who released a book PM Modi and his government's special relationship with Sikhs? The correct answer is option C. तो फ्रेंड्स प्रकाश जावड़ेकर जी और हरदीप सिंह पुरी, इन दोनों ने पीएम मोदी और सिखों के साथ उनकी सरकार के विशेष संबंध इस पुस्तक का विमोचन किया है। और फ्रेंड्स अगर हम प्रकाश जावड़ेकर जी की बात करें तो ये एनवायरनमेंट मिनिस्टर भी हैं और मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्रीज ये भी इन्हीं के पास है। साथ ही friends ministry of information and broadcasting ये भी इन्हीं के पास है। तो तीन मिनिस्ट्री इनके पास है। और अगर हम हरदीप सिंह पुरी जी की बात करें तो ये union minister for civil aviation है, साथ ही union minister for housing and urban affairs भी इन्हीं के पास है। Which state celebrates Hornbill Festival every year from first to tenth December? The correct answer is option C. तो फ्रेंड्स एक से दस दिसंबर तक हर साल हॉर्नबिल फेस्टिवल ये नागालैंड राज्य में मनाया जाता है। और इस बार फ्रेंड्स ये चर्चा में इसलिए है क्योंकि पहली बार ये वर्चुअल तरीके से मनाया जाएगा। और फ्रेंड्स अगर हम इस हॉर्नबिल फेस्टिवल की बात करें तो ये जो यहाँ की कैपिटल है नागालैंड की कोहिमा, इससे बारह किलोमीटर दूर एक नागा हेरिटेज विलेज है, यहाँ पर ये मनाया जाता है। और इस फेस्टिवल को फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल्स कहा जाता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, कई एग्जाम में पूछा गया है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पूछा गया है कि फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल्स इनमें से किस फेस्टिवल को कहते हैं, तो आंसर होगा आपका हॉर्नबिल। साथ ही फ्रेंड्स नागालैंड के चीफ मिनिस्टर हैं नेफियू रियो, यहाँ के गवर्नर हैं आर एन रवि और कैपिटल है कोहिमा। और फ्रेंड्स नागालैंड को falcon capital of the world कहते हैं। ऐसा क्यों कहते हैं? क्योंकि ये एक माइग्रेटरी बर्ड होती है अमूर फाल्कन। तो फ्रेंड्स उसके कंजर्वेशन के लिए यहाँ पर काफ़ी अच्छा काम किया गया है नागालैंड में, तो इसको इसीलिए नागालैंड को falcon capital of the world कहा जाता है। Who among the following launched the first ever SCO online exhibition on shared Buddhist heritage?
The correct answer is option D. तो हमारे vice president M Venkaiah Naidu ji ने साझी बौद्ध विरासत पर पहली एससीओ ऑनलाइन अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी इसकी शुरुआत की है। तो ये इन्होंने शुरुआत इसलिए की, की है क्योंकि SCO council of heads of government इसकी अध्यक्षता हमारे vice president M Venkaiah Naidu ji कर रहे हैं। तो इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि SCO council of heads of government इसकी जो चेयर है वो इस बार किसके पास है, तो आंसर होगा हमारे vice president M Venkaiah Naidu ji के पास। और फ्रेंड्स दो चीज़ें आप और याद रखना, ये कई बार एग्जाम में पूछी जाती है, तो अब आपका एनटीपीसी एग्जाम भी आने वाला है जैसा कि हमने नोटिफिकेशन बताया है आपको, तो उसमें भी इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि नेशनल म्यूजियम, ये तो फ्रेंड्स न्यू दिल्ली में है, और इंडियन म्यूजियम जो कि लार्जेस्ट और ओल्डेस्ट म्यूजियम है ये है कोलकाता में। तो इन दोनों में आप कंफ्यूज ना हो, कभी इंडियन म्यूजियम में आप न्यू दिल्ली कर दें और नेशनल म्यूजियम में आप कोलकाता कर दें, तो ये दोनों आप याद रखना, एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स जो ये प्रदर्शनी लॉन्च की गई है तो इसमें जितने भी एससीओ, एससीओ के इस ऑर्गेनाइजेशन के जितने भी मेंबर्स हैं तो उन्होंने अपने अपने यहाँ की प्रदर्शनियाँ दिखाई है जो कि बौद्ध विरासत को दर्शाती हैं। Abhay Bhardwaj, who recently died due to COVID-19, was the Rajya Sabha MP from which state? The correct answer is option B. तो अभय भारद्वाज जिनकी हाल ही में कोविड नाइन्टीन के कारण मृत्यु हो गई है, ये फ्रेंड्स बीजेपी की ओर से गुजरात से राज्यसभा के सांसद रहे हैं। और फ्रेंड्स आपको पता होगा हाल ही में कांग्रेस के जो सीनियर लीडर रहे हैं अहमद पटेल, वो भी फ्रेंड्स गुजरात से ही राज्यसभा के एमपी थे। तो याद रखना दोनों राज्यसभा के एमपी रहे हैं ये, जिनकी हाल ही में कोविड नाइन्टीन से मृत्यु हुई है। और अहमद पटेल तो कांग्रेस की तरफ से हैं और जबकि ये अभय भारद्वाज ये रहे हैं बीजेपी की ओर से। साथ ही फ्रेंड्स राजस्थान की बीजेपी एमएलए किरण माहेश्वरी, इनकी भी हाल ही में डेथ हो गई है कोविड नाइन्टीन की वजह से। In which of the following city fourth National Security Advisor level meeting on trilateral maritime security cooperation between India, Sri Lanka and Maldives was recently held? The correct answer is option B. तो फ्रेंड्स जो कोलंबो है जो कि श्रीलंका में है, तो यहाँ पर भारत, श्रीलंका और मालदीव के बीच त्रिपक्षीय समुद्री सुरक्षा सहयोग पर चौथे राष्ट्रीय सुरक्षा सुरक्षा सलाहकार स्तर की बैठक हाल ही में आयोजित की गई है। श्रीलंका के प्राइम मिनिस्टर हैं महिंदा राजपक्षे, यहाँ के प्रेसिडेंट हैं गोताबाया राजपक्षे और यहाँ की करेंसी है श्रीलंकन रूपी। और फ्रेंड्स अगर श्रीलंका की हम कैपिटल की बात करें तो कोलंबो जो है ये एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशियल कैपिटल है। साथ ही श्री जयवर्धनेपुरा कोटे ये यहाँ की लेजिस्लेटिव कैपिटल है। मालदीव्स की अगर बात करें तो यहाँ के प्रेसिडेंट हैं इब्राहिम मोहम्मद सोली, कैपिटल है माले और करेंसी है मालदीवियन रुपया।
साथ ही फ्रेंड्स ये भी आप याद रखना, सिटमैक्स इंडिया, सिंगापुर और थाईलैंड के बीच जो कि एक ट्राइलेटरल मैरीटाइम एक्सरसाइज है, ये भी हाल ही में संपन्न हुई है। और इससे पहले स्लीनेक्स 20 ये इंडिया और श्रीलंका के बीच मैरीटाइम एक्सरसाइज है। साथ ही सिम्बैक्स ये है इंडिया और सिंगापुर के बीच बायलैटरल मैरीटाइम एक्सरसाइज। तो आप ये तीनों याद रखना, ये हाल ही में हुए हैं। Which of the following institute has developed an efficient decentralized wastewater treatment and recycling system for rural areas? The correct answer is option D. तो IISc Bangalore ने ग्रामीण क्षेत्रों के लिए एक कुशल विकेंद्रीकृत अपशिष्ट जल उपचार और रिसाइकलिंग प्रणाली को विकसित किया है। तो फ्रेंड्स इसके तहत जो भी वॉश बेसिन या फिर किचन से जो पानी निकलता है उसको रिसाइकल किया जाएगा ताकि उसको जैसे और कामों में लगाया जा सके, लेकिन ये पीने के योग्य नहीं होगा जैसे कि, लेकिन उनकी इस चीज़ के लिए हो सकता है जैसे कि टॉयलेट फ्लशिंग या फिर गार्डनिंग में पानी देना, तो इसके लिए ये यूजफुल रहेगा। Recently a child friendly police station has been inaugurated in which city? The correct answer is option A. तो फ्रेंड्स हाल ही में पुणे में एक बाल मित्र पुलिस स्टेशन इसका उद्घाटन किया गया है। तो फ्रेंड्स ये उन बच्चों के लिए है जो कि किसी ना किसी क्राइम में पकड़े गए हैं या फिर लॉज के अगेंस्ट गए हैं, तो उनको एक फ्रेंडली एनवायरनमेंट देना इस चाइल्ड फ्रेंडली पुलिस स्टेशन का उद्देश्य है। Every year on which day World AIDS Day is observed around the world? The correct answer is option A. तो फ्रेंड्स विश्व भर में हर साल 1 दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। और फ्रेंड्स अगर हम एड्स की बात करें तो इसकी फुल फॉर्म है एक्वायर्ड इम्यूनोडिफिशिएंसी सिंड्रोम, जो कि फ्रेंड्स एक जानलेवा कंडीशन है जो कि ह्यूमन इम्यूनोडिफिशिएंसी वायरस HIV इसकी वजह से होता है। और फ्रेंड्स ये सबसे ज़्यादा अटैक करता है हमारे इम्यून सिस्टम पर। तो जब इम्यून सिस्टम पर अटैक होता है तो डिजीज से लड़ने की क्षमता या जो ताकत है वो बॉडी की बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। और इस बार थीम रहा है इसका ग्लोबल सॉलिडेरिटी शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी। साथ ही फ्रेंड्स ये याद रखना कि एड्स के लिए जो अवेयरनेस कैंपेन होता है उसमें इस तरह के रेड रिबन्स का यूज़ किया जाता है, तो ये इसका सिंबल है रेड रिबन्स। साथ ही friends national AIDS control programme ये 1992 में शुरू किया गया था भारत में। तो इस तरह के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं कि नेशनल एड्स कंट्रोल प्रोग्राम ये कब शुरू किया गया था, तो आंसर होगा इन 1992। Which state or UT launched a youth livelihood program Mumkin?
The correct answer is option D. तो जम्मू एंड कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश ने युवा आजीविका कार्यक्रम मुमकिन को लॉन्च किया है। जम्मू एंड कश्मीर के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं उनका नाम है मनोज सिन्हा। इन्होंने ही ये यूथ लाइवलीहुड प्रोग्राम जिसका नाम मुमकिन है इसको लॉन्च किया है। जम्मू एंड कश्मीर की कैपिटल है श्रीनगर जो कि समर कैपिटल है और यहाँ की विंटर कैपिटल है जम्मू। साथ ही फ्रेंड्स आपको ये भी जानना जरूरी है कि 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू एंड कश्मीर राज्य केंद्र शासित प्रदेश के रूप में अस्तित्व में आया है। जम्मू एंड कश्मीर से अगर जुड़े हुए Current Affairs की बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ के जो ये लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं मनोज सिन्हा जी, इन्होंने यहाँ के जम्मू एंड कश्मीर के एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस ऑफिसर्स के लिए एक स्पैरो सिस्टम इसको लॉन्च किया था हाल ही में। स्पैरो का मतलब है smart performance appraisal report recording online window system. तो आपके लिए केवल इतना याद रखना जरूरी है कि स्पैरो सिस्टम कहाँ पर लॉन्च किया गया है। साथ ही फ्रेंड्स इंडियन आर्मी ने पाकिस्तान से आई टेररिस्ट को इनके खात्मा करने के लिए ऑपरेशन 500 ये भी हाल ही में लॉन्च किया है। साथ ही फ्रेंड्स यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने जम्मू एंड कश्मीर की जो भी पांचों ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं तो इनमें एक परिवर्तन नाम का पंचायत न्यूज़लेटर इसको लॉन्च किया है। और जम्मू एंड कश्मीर की पांच ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं डोगरी, उर्दू, कश्मीरी, हिंदी एंड इंग्लिश। तो फ्रेंड्स ये सभी जम्मू एंड कश्मीर से जुड़े हुए Current Affairs हैं जो कि हमने अपने प्रीवियस Current Affairs सेशंस में कवर किए हुए हैं। तो डिटेल के लिए आप या तो अपने आप से गूगल से सर्च कर सकते हैं या फिर हमारी वीडियोस देख सकते हैं। Which state launched a program Duare Sarkar, government at your doorstep, to make schemes of the state government more accessible to the public? The correct answer is option D. तो फ्रेंड्स वेस्ट बंगाल ने, पश्चिम बंगाल ने अपनी योजनाओं को जनता के लिए अधिक सुलभ बनाने के लिए एक कार्यक्रम दुआरे सरकार यानी आपके द्वार पर सरकार इसको शुरू किया है। और फ्रेंड्स इसके तहत जो भी स्टेट्स की जो ग्यारह जो मेन स्कीम्स हैं उनको जनता तक पहुंचाया जाएगा। इनमें स्वास्थ्य साथी या जो कि एक हेल्थ स्कीम है, और खाद्य साथी जो कि एक पब्लिक फूड डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम है, जय जोहर, कन्याश्री, इस तरह की स्कीम्स इसमें शामिल की गई हैं। फ्रेंड्स जो इसमें स्वस्थ साथी है ये हाल ही में लॉन्च की गई है, तो ये भी आप याद रखना। क्वेश्चन इस तरह से भी बन सकता है कि किस स्टेट ने स्वस्थ साथी इस स्कीम को लॉन्च किया है। वेस्ट बंगाल की अगर बात करें तो यहाँ की सीएम है ममता बनर्जी, यहाँ के गवर्नर है जगदीप धनखड़ और यहाँ की कैपिटल है कोलकाता। जो स्टेट्स और कंट्रीज वेस्ट बंगाल से अपनी बॉर्डर शेयर करते हैं वे इस प्रकार हैं: आसाम, बिहार, झारखंड, उड़ीसा, सिक्किम और नेपाल, भूटान और बांग्लादेश। साथ ही friends Buxa tiger reserve, Gorumara national park, Jaldapara national park, Sundarbans national park, Neora valley national park और सिंगालीला नेशनल पार्क, ये सभी वेस्ट बंगाल में है। तो Static GK के लिए आप ये सभी याद रखना।
अब साथ ही अगर वेस्ट बंगाल से जुड़े पिछले Current Affairs की बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ की सरकार ने जो हाथी हैं उनको करंट से बचाने के लिए एक एंटी इलेक्ट्रोक्यूशन सेल्स यानी इस तरह की टीम्स का निर्माण किया है। साथ ही फ्रेंड्स कोलकाता में इंडिया की पहली ट्रैम लाइब्रेरी इसको लॉन्च किया गया है। ट्रैम मतलब जैसे एक ट्रॉली होती है जो चलती हुई, उसको ट्रैम बोलते हैं। तो जो भी विजिटर हैं वो इसमें बैठकर बुक्स वगैरह पढ़ सकते हैं। साथ ही फ्रेंड्स यहाँ की जो सीएम है ममता बनर्जी, इन्होंने अपनी ही एक सेल्फ स्कैन ऐप, डॉक्यूमेंट को स्कैन करने के लिए एक सेल्फ स्कैन ऐप इसको लॉन्च किया है। India recently launched a bilateral fast track mechanism in investments with which among the following country? The correct answer is option B. तो भारत ने हाल ही में फ्रांस के साथ निवेश में द्विपक्षीय फास्ट ट्रैक एक मैकेनिज्म की शुरुआत की है और इसमें पार्टिसिपेट किया है Union Minister for Housing and Urban Affairs Hardeep Singh Puri ji ने। मतलब इन्होंने ही इस तरह की जो ये इन्होंने मैकेनिज्म है इस पर साइन किए हैं। फ्रांस के प्रेसिडेंट है इमैनुअल मैक्रोन, यहाँ के पीएम है जीन कैस्टेक्स, कैपिटल है पेरिस और करेंसी है euro. Recently, the largest cargo ship, the Oslo, arrived at which of the following Indian port? The correct answer is option D. तो फ्रेंड्स हाल ही में सबसे बड़ा मालवाहक जहाज द ओस्लो ये फ्रेंड्स आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम पोर्ट यानी वाइजैक पोर्ट पर पहुंचा है और ये चला था फ्रेंड्स साउथ अफ्रीका के रिचर्ड बे से। तो ये याद रखना रिचर्ड बे कहां पर है, साउथ अफ्रीका में। Which country has become the first Arab Gulf country to generate electricity from coal? The correct answer is option D. तो फ्रेंड्स यूनाइटेड अरब अमीरात यानी संयुक्त अरब अमीरात ये कोयला से बिजली बनाने वाला पहला अरब खाड़ी देश बन गया है। और फ्रेंड्स जो ये कोल प्लांट है इसका नाम है हसियान कोल प्लांट। फ्रेंड्स जो ये मिडिल ईस्ट की कंट्रीज हैं, अरब कंट्रीज हैं, तो फ्रेंड्स यहाँ पर ज़्यादातर जो बिजली प्रोड्यूस होती है वो गैस द्वारा चलती है। जो यहाँ की इलेक्ट्रिसिटी स्टेशन है वो गैस द्वारा चलते हैं। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें इसकी यूनाइटेड अरब अमीरात की, तो फ्रेंड्स इसकी जो कैपिटल है वो है अबू धाबी और करेंसी है यूएई दिरहम। अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ से आप मैप देखिए तो यूएई जो है ये दो कंट्रीज से केवल अपनी लैंड बॉर्डर शेयर करता है, एक तो सऊदी अरेबिया और एक ओमान। मैप से आपको देखने में लग रहा होगा कि कतर से भी करता है, पर ये कतर से अपनी लैंड बॉर्डर शेयर नहीं करता है। अगर आप कोई बड़े एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जैसे पीसीएस या फिर यूपीएससी, आईएएस इस तरह की, तो यहाँ पर इस तरह के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, इसलिए मैंने आपको यहाँ पर ये दिखाया है मैप। साथ ही फ्रेंड्स दो चीज़ें जाननी जरूरी है, एक तो अरब वर्ल्ड, तो फ्रेंड्स अरब वर्ल्ड में 22 कंट्रीज हैं और दूसरा है फ्रेंड्स गल्फ कंट्रीज यानी गल्फ नेशंस। तो फ्रेंड्स जो ये गल्फ नेशंस हैं ये भी अरब वर्ल्ड के हिस्से हैं, लेकिन गल्फ नेशंस वे हैं जो पर्शियन गल्फ को घेरे हुए हैं, यानी उसके साथ अपनी बॉर्डर शेयर करते हैं। पर्शियन गल्फ भी आप इसमें देख पा रहे होंगे मैप में। तो इसके जितने भी चार और कंट्रीज हैं ये सभी गल्फ नेशंस कहलाते हैं, जैसे Bahrain, Kuwait, Iraq, Oman, Qatar, Saudi Arabia और यूएई। तो ये सभी गल्फ नेशंस हैं, साथ ही ये अरब वर्ल्ड के भी हिस्से हैं। ये आप देख सकते हैं, ये सभी गल्फ नेशंस हैं। साथ ही फ्रेंड्स अगर यूएई से करंट अफेयर की बात करें, यूएई से जुड़े Current Affairs की बात करें, तो ये पहला अरब नेशन बन गया है जिसने कि एक न्यूक्लियर पावर प्लांट इसको लॉन्च किया है। फ्रेंड्स आपको कमेंट बॉक्स में इस न्यूक्लियर प्लांट का नाम बताना है। तो मैं यहाँ पर आपके लिए टेन सेकेंड्स का पॉज ले रहा हूँ, आप जल्दी से कमेंट कीजिए अगर आपको याद है। I hope आप सभी ने इसका कमेंट में आंसर बता दिया होगा अगर आपको याद है। काफी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स ये। साथ ही फ्रेंड्स यूएई ये तीसरा अरब नेशन बन गया है इजिप्ट और जॉर्डन के बाद जिसने इसराइल के साथ अपने टाइज नॉर्मल किए हैं, अपने संबंध नॉर्मल किए हैं। साथ ही फ्रेंड्स इसराइल के साथ अपने जो भी अपने जो संबंध हैं उनको नॉर्मल करने के लिए अरब कंट्रीज जो भी एग्रीमेंट साइन कर रहे हैं तो उसको बोला गया है अब्राहम अकॉर्ड। तो ये आप याद करना, याद रखना, अब्राहम अकॉर्ड ये जो है जो भी अरब कंट्रीज हैं और इसराइल जो है, तो इनके बीच जो भी समझौते हो रहे हैं उससे जुड़ा हुआ है, जो पीस एग्रीमेंट जो हो रहे हैं, Abraham Accord. Who inaugurated the renovated Tashop Tare Gompa monastery in Nepal? The correct answer is option D. तो नेपाल में पुनर्निर्मित तशोप गोम्पा मठ का उद्घाटन किया है हमारे फॉरेन सेक्रेटरी हर्षवर्धन श्रृंगला जी ने। फ्रेंड्स नेपाल के प्रेसिडेंट हैं विद्या देवी भंडारी, यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं केपी शर्मा ओली, कैपिटल है काठमांडू और करेंसी है नेपालीज रूपी। और फ्रेंड्स सार्क का जो सेक्रेटेरिएट है ये भी काठमांडू में है। अगर हम इंडियन स्टेट्स की बात करें जो नेपाल से बॉर्डर शेयर करता है तो वे हैं उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल और सिक्किम। Who appointed Utpal Kumar Singh as Secretary General of Lok Sabha? The correct answer is option A. तो फ्रेंड्स उत्पल कुमार सिंह को लोकसभा के महासचिव के रूप में नियुक्त किया है हमारे लोकसभा स्पीकर ओम बिरला जी ने। फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अगर आप किसी अच्छे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो। जो भी फ्रेंड्स जो ये सेक्रेटरी जनरल होते हैं लोकसभा के, तो इनको जो है लोकसभा स्पीकर अपॉइंट करते हैं। तो ये आप याद रखना, काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है इंडियन पॉलिटी से जुड़ा हुआ।
Forest division of which state has constructed first of its kind eco bridge for small animals? The correct answer is option B. तो उत्तराखंड राज्य के वन प्रभाग ने छोटे जानवरों के लिए पहली तरह का एक इको ब्रिज बनाया है। तो फ्रेंड्स आप इसमें देख भी पा रहे होंगे, तो जो भी छोटे एनिमल्स होते हैं तो वो इस पे से आप रोड क्रॉस कर सकते हैं, बजाय जो रोड बनी हुई है उस पे जाने के बजाय इस ब्रिज से वो पार कर सकते हैं ताकि वो किसी व्हीकल के नीचे न आए। और फ्रेंड्स अगर उत्तराखंड की बात करें तो यहाँ के सीएम है त्रिवेंद्र सिंह रावत, यहाँ की गवर्नर है बेबी रानी मौर्य। और फ्रेंड्स यहाँ की भी दो कैपिटल हैं, देहरादून जो कि विंटर कैपिटल है और गैरसैंण जो कि समर कैपिटल है। उत्तराखंड से जुड़े Current Affairs की बात करें तो यहाँ के सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत ने पहला पिरुल पावर प्रोजेक्ट इसको लॉन्च किया है। पिरुल मतलब फ्रेंड जो चीड़ के पत्ते होते हैं ना, नुकीले पत्ते जो होते हैं, जब वो सूख जाते हैं और झड़ जाते हैं तो उन्हें पिरुल बोला जाता है। साथ ही फ्रेंड्स उत्तराखंड का जो आ, आसन कंजर्वेशन रिजर्व है, आसन बैराज भी, यहाँ पर एक बैराज भी है, तो ये उत्तराखंड की पहली रामसर साइट बन गया है। साथ ही friends Uttarakhand wild life board ने शिवालिक एलिफेंट रिजर्व इसको डी नोटिफाई कर दिया है, यानी इसकी जो अधिसूचना है उसको निरस्त कर दिया है। तो ये इसलिए किया है क्योंकि जो यहाँ पर एयरपोर्ट है, देहरादून एयरपोर्ट है, तो इसका एक्सपेंशन करना है। तो अगर इसको डी नोटिफाई ना कर दे शिवालिक एलिफेंट रिजर्व को, क्योंकि फ्रेंड्स जो देहरादून एयरपोर्ट का अगर एक्सपेंशन करना है तो जो एरिया है वो शिवालिक एलिफेंट रिजर्व तक जाएगा। तो फ्रेंड्स इसलिए जिससे कोई कानूनी पेच ना अड़े तो इसको डी नोटिफाई कर दिया गया है शिवालिक एलिफेंट रिजर्व को। तो ये आप स्टैटिक के लिए भी याद रखना, शिवालिक एलिफेंट रिजर्व ये उत्तराखंड में है। साथ ही फ्रेंड्स यहाँ के सीएम ने आंचल अमृत योजना इसको भी शुरू किया है, जिसमें कि कक्षा एक से लेकर आठ तक के बच्चों को हफ्ते में भोजन के साथ साथ एक दिन दूध भी मिलेगा। साथ ही फ्रेंड्स उत्तराखंड के सीएम ने इंडिया का लॉन्गेस्ट मोटरेबल सस्पेंशन ब्रिज जो कि टिहरी लेक पर है, इसका नाम है डोबरा चांटी ब्रिज, इसको भी लॉन्च किया है, इसको इनोग्रेट किया है, इसका उद्घाटन किया है। तो याद रखना दो चीजें यहाँ से होगी, एक तो टिहरी लेक ये कहाँ है, उत्तराखंड में है। दूसरा लॉन्गेस्ट मोटरेबल सस्पेंशन ब्रिज, इसका नाम है Dobra Chanti bridge. India and which among the following country signed an implementation agreement on hydrography? The correct answer is option B. तो भारत और वियतनाम ने हाइड्रोग्राफी पर एक कार्यान्वयन समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। वियतनाम की कैपिटल है हनोई और यहाँ की करेंसी है वियतनामीज डोंग।
Which of the following approved the acquisition of the non-life insurance business of Bharti AXA General Insurance Company Limited by ICICI Lombard General Insurance Company Limited? The correct answer is option C. तो फ्रेंड्स IRDAI यानी Insurance Regulatory and Development Authority of India, इसने friends ICICI Lombard General Insurance Limited द्वारा Bharti AXA General Insurance Company Limited के गैर जीवन बीमा व्यवसाय के अधिग्रहण को मंजूरी दे दी है। इससे पहले जो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है उसने इस एक्विजिशन को हरी झंडी दे दी थी। तो फ्रेंड जो ये भारती एक्सा जनरल इंश्योरेंस है ये एक जॉइंट वेंचर है बिटवीन भारती एंटरप्राइजेस जिसमें जिसका कि 51% स्टेक है, दूसरा फ्रेंच इंश्योरर जो कि एक्सा, ये एक फ्रेंच इंश्योरर है, इसके 49% स्टेक है। Who among the following has been appointed as the ambassador of BAFTA Breakthrough India 2020-21? The correct answer is option D. तो फ्रेंड्स ए आर रहमान, इन्हें बाफ्ता ब्रेक थ्रू 2020-21 के लिए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है। Who is the author of Balochistan Bruised, Battered and Bloodied? The correct answer is option D. तो friends Balochistan Bruised, Battered and Bloodied इसके लेखक हैं, इसकी लेखिका हैं फ्रांसेस्का मैरिनो जो कि इटली से हैं। तो फ्रेंड्स ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है क्योंकि इसमें इन्होंने बताया कि अफगानिस्तान का जो ये आज जो वहाँ पर इतना तनाव है, जो अफगानिस्तान में इतना जो वायलेंस है, जो वहाँ पर आतंकवादी गतिविधियाँ जो बढ़ रही हैं, तो उनके लिए परवेज मुशर्रफ इन्होंने जो वहाँ पर नीतियाँ अपनाई हैं, इन्होंने जो काम किए हैं, उसकी वजह से आज अफगानिस्तान का ये हाल है। तो इन्होंने इस बुक में ये बात बताई है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप याद रखना, एग्जाम में पूछा जा सकता है। Uttar Pradesh government has approved 594 kilometre Ganga expressway between which two cities? The correct answer is option D. तो उत्तर प्रदेश सरकार ने हरिद्वार और इलाहाबाद शहरों के बीच पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर लंबे गंगा एक्सप्रेसवे को मंजूरी दी है। सो फ्रेंड्स गंगा एक्सप्रेसवे के जरिए उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के दो बड़े तीर्थ आपस में सीधे जुड़े जाएंगे और इलाहाबाद से मेरठ तक बनने जा रहा गंगा एक्सप्रेसवे अब आगे जाकर हरिद्वार से जुड़ जाएगा। और फ्रेंड्स इस प्रोजेक्ट की टोटल कॉस्ट है 36,402 करोड़ रुपीस और ये 12 डिस्ट्रिक्ट से होकर गुजरेगा: मेरठ, बुलंदशहर, हापुड़, अमरोहा, संभल, बदायूं, शाहजहांपुर, हरदोई, उन्नाव, रायबरेली, प्रतापगढ़ एंड प्रयागराज। उत्तर प्रदेश में इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कितने डिस्ट्रिक्ट से होकर गुजरेगा, तो इसलिए ये आप याद रखना। उत्तर प्रदेश के सीएम है योगी आदित्यनाथ, यहाँ की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल जो कि मध्य प्रदेश के भी गवर्नर हैं, वहां पर इन्हें एडिशनल चार्ज दिया गया है। और उत्तर प्रदेश की कैपिटल है लखनऊ। साथ ही फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश से जुड़े Current Affairs की बात करें तो उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ ने हाल ही में you rice portal इसको लॉन्च किया है। You rice का मतलब है unified reimagined innovation for students empowerment. तो स्टूडेंट्स को जॉब दिलाने और उनके एकेडमिक्स में सहायता करने के लिए इस पोर्टल को लॉन्च किया गया है। साथ ही फ्रेंड्स, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के सोनभद्र और मिर्जापुर डिस्ट्रिक्ट के लिए हर घर नल योजना इसको लॉन्च किया है। तो यहाँ के जो तीन हजार गांव हैं उनको ये सुविधा प्रोवाइड कराई जाएगी। साथ ही फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ ने बाल श्रमिक विद्या योजना इसको भी लॉन्च किया है हाल ही में। साथ ही फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश के सीएम ने यह कहा है कि नोएडा में हमारे देश की बिगेस्ट फिल्म सिटी बनेगी। तो याद रखना, क्वेश्चन इस तरह से भी फ्रेम हो सकता है कि किस शहर में या फिर किस स्टेट में इंडिया की बिगेस्ट फिल्म सिटी बनने जा रही है, तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश। साथ ही फ्रेंड्स, अगर हम डोमेस्टिक टूरिस्ट की बात करें तो उत्तर प्रदेश जो है वो टॉप डेस्टिनेशन रहा है डोमेस्टिक टूरिस्ट के लिए। और फ्रेंड्स, अगर हम फॉरेन टूरिस्ट की बात करें तो उस तो उस हिसाब से उत्तर प्रदेश थर्ड पोजीशन पर रहा है। तो फ्रेंड्स, ये सभी Current Affairs हमने अपने पुराने सेशंस में कवर किए हुए हैं, ये केवल आपके रिवीजन पर्पस के लिए हैं। साथ ही फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश में जो कीथम लेक है जिसे सूर सरोवर भी कहते हैं, इसको फ्रेंड्स रामसर साइट का दर्जा दिया गया है। और फ्रेंड्स, ये जो है आगरा से ही कुछ दूरी पर है, तो ये आप याद रखना कीथम लेक। साथ ही लोनर लेक जो कि महाराष्ट्र में है, इसको भी रामसर साइट का दर्जा दिया गया है। Who among the following has been appointed as the brand ambassador of Pagar Book and Horlicks Protein Plus? The correct answer is option C. तो फ्रेंड्स, अक्षय कुमार को पगार बुक और हॉर्लिक्स प्रोटीन प्लस का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। साथ ही फ्रेंड्स, अगर हम और हम ब्रांड एम्बेसडर की बात करें जो हाल ही में अपॉइंट हुए हैं, तो फ्रेंड्स जो एक्टर राजकुमार राव हैं इनको सिस्का ग्रुप का नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। साथ ही फ्रेंड्स, आयुष्मान खुराना, ये फ्रेंड्स बजाज आलियांस लाइफ इसके ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं। साथ ही फ्रेंड्स, टोयोटा की अर्बन क्रूजर इसके भी ब्रांड एम्बेसडर आयुष्मान खुराना बनाए गए हैं। साथ ही आलिया भट्ट और आयुष्मान खुराना ये जे एस डब्ल्यू पेंट्स इसके ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं। Which state has set a target to become a 50 billion US dollar biotechnology market by 2025? The correct answer is option A. तो कर्नाटक राज्य ने 2025 तक 50 बिलियन अमेरिकी डॉलर का जैव प्रौद्योगिकी बाजार बनने का लक्ष्य रखा है। और फ्रेंड्स, अगर हम कर्नाटक की बात करें तो यहाँ के सीएम है बी एस येदियुरप्पा, गवर्नर है वाजूभाई वाला और कैपिटल है बेंगलुरु। इसको फ्रेंड्स पहले स्टेट ऑफ मैसूर बोला जाता था, लेकिन 1973 में इसका नाम कर्नाटक कर दिया गया।
अच्छा, अगर हम यहाँ के इम्पोर्टेंट और प्लेसेस की बात करें तो गोल गुम्बद जो कि बीजापुर में है, Bandipur national park, Bannerghatta national park, Nagarhole national park, Jog falls, Badami cave temples, Aihole rock rock cut temples. तो ये सभी फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं, आप इनको याद रखना, Static GK में पूछे जाते हैं। साथ ही फ्रेंड्स कर्नाटक गवर्नमेंट ने जन सेवका स्कीम इसको अभी हाल ही में लॉन्च किया है। साथ ही फ्रेंड्स वीवर्स सम्मान योजना ये भी कर्नाटक ने हाल ही में लॉन्च की है, जो बुनकर होते हैं उनके लिए। Which state will install the life size statue of late Argentine football legend Diego Maradona? The correct answer is option A. तो फ्रेंड्स गोवा राज्य में अर्जेंटीना के दिवंगत फुटबॉल खिलाड़ी डिएगो मैराडोना की आदमकद प्रतिमा स्थापित होगी। मतलब जिस हाइट के ये रहे थे उसी हाइट की एक प्रतिमा यहाँ पर स्थापित की जाएगी। और फ्रेंड्स अगर हम इनके बारे में बात करें, मैराडोना के बारे में अगर जानकारी लें, क्योंकि काफ़ी फेमस फुटबॉलर ये रहे हैं, तो फ्रेंड्स ये अर्जेंटीना के कैप्टन रहे थे 1986 फुटबॉल वर्ल्ड कप में और इन्होंने अर्जेंटीना को ये फुटबॉल वर्ल्ड कप जिताया भी था। Which state government has signed a letter of understanding with United Nations World Food Programme to achieve food and nutritional security goals? The correct answer is option D. तो राजस्थान सरकार ने भोजन, भोजन और पोषण संबंधी सुरक्षा लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए यूनाइटेड नेशन के वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के साथ लेटर ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर हस्ताक्षर किए हैं। फ्रेंड्स जो ये वर्ल्ड फूड प्रोग्राम है इसका हेडक्वार्टर्स रोम इन इटली में है और 2020 का नोबेल पीस प्राइज भी इसको मिला है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाती है इस हिसाब से ये ऑर्गेनाइजेशन, याद रखना। राजस्थान के सीएम है अशोक गहलोत, गवर्नर है कलराज मिश्रा और कैपिटल है Jaipur. Kalibangan, Dilwara temples, Mount Abu, Keoladeo national park, Ranthambore national park, Sariska tiger reserve, ये सभी इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं राजस्थान के। Static GK के लिए आप इनको याद रखना। साथ ही फ्रेंड्स उत्तरा, राजस्थान में भारत का पहला ऑर्गन डोनर मेमोरियल यानी अंगदाता स्मारक ये लॉन्च किया गया है जयपुर में, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। जहां पर भी इंडिया का फर्स्ट या वर्ल्ड का फर्स्ट इस तरह के Current Affairs होते हैं तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। Who has been invited by India to be the chief guest for the Republic Day celebrations on January 26, 2021? The correct answer is option C. तो भारत द्वारा 26 जनवरी 2021 को गणतंत्र दिवस समारोह के लिए मुख्य अतिथि के रूप में बोरिस जॉनसन को आमंत्रित किया गया है। ये फ्रेंड्स यूनाइटेड किंगडम के प्राइम मिनिस्टर हैं। और फ्रेंड्स इससे पहले जो लास्ट टाइम भारत में आए थे यूनाइटेड किंगडम के प्राइम मिनिस्टर वो थे जॉन मेजर, जो कि 1993 में चीफ गेस्ट बनकर आए थे हमारे रिपब्लिक डे के दिन।
साथ ही फ्रेंड्स, आप लोगों में एक कंफ्यूजन रहता होगा कि ग्रेट ब्रिटेन, यूनाइटेड किंगडम ये क्या है, तो मैंने आपको अभी हाल ही के एक लेक्चर में बताया भी था, तो जिन्होंने नहीं देखा है फिर से आप ये देख लीजिए। देखिए, ग्रेट ब्रिटेन में तीन कंट्रीज हैं, स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और वेल्स। अब फ्रेंड्स, अब इन, इन तीनों कंट्रीज में आप एक कंट्री और ऐड कर दीजिए, नॉर्दर्न आयरलैंड। तो अब जो ये चार कंट्रीज बन गई, ये पूरा मिलकर बन जाता है अब यूनाइटेड किंगडम। यानी आप यूनाइटेड किंगडम को कह सकते हैं Great Britain plus Northern Ireland. साथ ही फ्रेंड्स, अब जो है ये ब्रिटिश आइल्स, अब इसमें आप यूनाइटेड किंगडम के साथ साथ रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड इसको भी ऐड कर दीजिए, तो आपका ये बन जाता है ब्रिटिश आइल्स। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा। तो ये इमेज भी आप देख सकते हैं, यहाँ से भी आपको अब क्लियर हो जाएगा कि ग्रेट ब्रिटेन और यूनाइटेड किंगडम में क्या अंतर है। ग्रेट, ग्रेट ब्रिटेन में अगर नॉर्दर्न आयरलैंड आप ऐड कर देंगे तो वो यूनाइटेड किंगडम बन जाता है। Who has been named by Time magazine as the first ever Kid of the Year? The correct answer is option B. तो टाइम पत्रिका ने पहली बार किड ऑफ द ईयर के रूप में गीतांजलि राव इनको नामित किया है। Mahashay Dharmapal Gulati, who passed away recently, was the owner of which iconic spice brand? The correct answer is option A. तो महाशय धर्मपाल गुलाटी, जिनका हाल ही में निधन हो गया है, ये एमडीएच जो कि एक प्रतिष्ठित मसाला ब्रांड है, इसके मालिक थे। एमडीएच का मतलब हुआ महाशयन दी हट्टी, और ये अट्ठानवे साल की उम्र में इनका निधन हो गया है। Who released a book on former President Doctor APJ Abdul Kalam, 40 Years with Abdul Kalam Untold Stories? The correct answer is option C. तो पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम पर आधारित पुस्तक 40 years with Abdul Kalam Untold Stories, इस पुस्तक का विमोचन किया है हमारे वाइस प्रेसिडेंट वेंकैया नायडू जी ने। और फ्रेंड्स, इसके ऑथर रहे हैं doctor Sivathanu Pillai. Who has become the first Indian to be appointed as global CEO of Bata? The correct answer is option B. तो बाटा के वैश्विक सीईओ के रूप में नियुक्त होने वाले पहले भारतीय हैं संदीप कटारिया। बाटा के बारे में आप जानते ही होंगे कि एक फुटवियर कंपनी है ये। और फ्रेंड्स, ये एलेक्सिस नाशार्ड इनको रिप्लेस करेंगे। As per the QS World University Rankings 2020, which institute has topped among the Indian universities? The correct answer is option C. तो friends, QS World University Ranking 2021 के अनुसार आईआईटी बॉम्बे ने भारतीय विश्वविद्यालयों में टॉप किया है। यानी अगर इंडियन यूनिवर्सिटीज की बात करें तो उनमें सबसे टॉप पर आईआईटी बॉम्बे रहा है। हालांकि फ्रेंड्स, टॉप 100 में एक भी इंडियन यूनिवर्सिटी नहीं है। जो आईआईटी बॉम्बे है ये 172वें नंबर पर है। और अगर फ्रेंड्स फर्स्ट रैंक की बात करें क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में, तो मैसाचुसेट्स, ये जो एमआईटी यूनिवर्सिटी है, ये नंबर वन पर रही है। और अगर एशिया की बात करें, एशिया में सबसे टॉप पर कौन सी रही है, तो वो रही है National University of Singapore. Which of the following bank launched a new book titled Future of Regional Cooperation in Asia and the Pacific? The correct answer is option C. तो एशियन डेवलपमेंट बैंक ने Future of Regional Cooperation in Asia and the Pacific नामक एक नई पुस्तक लॉन्च की है। तो फ्रेंड्स, इस पुस्तक में यही इन्होंने जो बताया है कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के कारण जो इकोनॉमी स्लो हुई है, तो अब ये समय आ गया है कि हम लोग नई अपॉर्चुनिटीज़ एक्सप्लोर करें ताकि इकोनॉमी को रिबिल्ड किया जा सके। साथ ही फ्रेंड्स, इन सभी बैंक्स के अगर हेडक्वार्टर्स की बात करें तो वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर्स है वॉशिंगटन डीसी में, न्यू डेवलपमेंट बैंक जिसे ब्रिक्स बैंक कहा जाता था इसका हेडक्वार्टर्स है संघाई में, एशियन डेवलपमेंट बैंक इसका हेडक्वार्टर्स है Manila, Asian Infrastructure and Investment Bank इसका हेडक्वार्टर्स है बीजिंग में। साथ ही फ्रेंड्स, अगर हम एशियन डेवलपमेंट बैंक यानी एडीबी इससे जुड़े Current Affairs की बात करें तो फ्रेंड्स, राजस्थान के सेकेंडरी डाउन्स को डेवलप करने के लिए एडीबी और इंडिया ने 300 मिलियन यूएस डॉलर का लोन एग्रीमेंट साइन किया है। साथ ही फ्रेंड्स, मेघालय के पावर डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर को स्ट्रेंथन करने के लिए, मजबूत करने के लिए इंडिया और एडीबी ने 132.8 मिलियन यूएस डॉलर का लोन एग्रीमेंट साइन किया है। साथ ही फ्रेंड्स, बंगाल के फाइनेंशियल मैनेजमेंट रिफॉर्म्स को बूस्ट करने के लिए इंडिया और एडीबी ने 50 मिलियन यूएस डॉलर का एग्रीमेंट साइन किया है। साथ ही महाराष्ट्र में रोड प्रोजेक्ट्स के लिए एडीबी और इंडिया ने 177 मिलियन यूएस डॉलर का एग्रीमेंट साइन किया है। साथ ही Delhi Meerut regional rapid transit system, इसके लिए भारत ने एडीबी से 1 बिलियन यूएस डॉलर का लोन एग्रीमेंट साइन किया है। तो फ्रेंड्स, ये सभी आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं कि किस बैंक के साथ कितना एग्रीमेंट साइन किया है या किस स्टेट के लिए किया है। तो यहाँ पर पर्टिकुलरली मैंने आपको एडीबी से रिलेटेड जो है ये बता दी है एग्रीमेंट, तो ये आप याद रखना, ये आपके रिवीजन पर्पस के लिए है। ये सभी हमने अपने प्रीवियस सेशंस में क्वेश्चंस एंड आंसर के फॉर्म में हमने कवर किए हुए हैं। Administrator of Lakshadweep Dineshwar Sharma passed away recently. He was the former director of which intelligence agency? The correct answer is option A. तो लक्षद्वीप के प्रशासक दिनेश्वर शर्मा का हाल ही में निधन हो गया है। ये फ्रेंड्स इंटेलिजेंस ब्यूरो के पूर्व निदेशक रह चुके हैं और फ्रेंड्स ये जम्मू एंड कश्मीर में इंटरलोक्यूटर भी रह चुके हैं सेंटर की ओर से। और अगर लक्षद्वीप की बात करें तो इसकी कैपिटल है कावरत्ती और फ्रेंड्स 32 स्क्वायर किलोमीटर इसका एरिया है, ये पूछा जाता है एग्जाम्स में। और जो लक्षद्वीप है ये 36 आइलैंड के से मिलकर एक 36 आइलैंड ग्रुप से मिलकर बना हुआ है। और फ्रेंड्स जो ये लक्षद्वीप है ये एक मलयालम शब्द है जिसका संस्कृत में मतलब है 100,000 आइलैंड्स।
Railway Minister Piyush Goyal inaugurated the newly electrified Dingwada Bandikui section of North Western Railway in which state? The correct answer is option B. तो रेल मंत्री पीयूष गोयल ने राजस्थान में उत्तर पश्चिम Railway के नए विद्युतीकृत डिंगवाड़ा बांदीकुई खंड का उद्घाटन किया है। Who has been appointed as new Director General of Border Roads Organization BRO? The correct answer is option D. तो राजीव चौधरी जी को सीमा सड़क संगठन यानी BRO के नए महानिदेशक के रूप में चुना गया है। और फ्रेंड्स अगर हम BRO की बात करें तो आपको मालूम होगा कि चाइना और पाकिस्तान जो हमारा बॉर्डर है इंडिया का, तो इसके अलोंग रोड्स डेवलपमेंट का कार्य BRO करता है। साथ ही जो हमारे फ्रेंडली नेशंस नेशंस हैं जैसे अफगानिस्तान, भूटान, म्यांमार, श्रीलंका, यहाँ पर भी ये रोड कंस्ट्रक्शन का काम संभालती है। और फ्रेंड्स जो ये BRO है इसका गठन 7 मई 1960 को हुआ था और इसका हेडक्वार्टर्स है न्यू दिल्ली में। साथ ही फ्रेंड्स ये Current Affairs भी आप याद रखना, लेफ्टिनेंट जनरल हरपाल सिंह, इनको इंडियन आर्मी में इंजीनियर इन चीफ इस पद पर नियुक्त किया गया है। तो काफी इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं ये दोनों। As per the report by the Institute for Economic and Peace, what is India's rank on the Global Terrorism Index 2020? The correct answer is option C. Institute for Economic and Peace की रिपोर्ट के अनुसार ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स 2020 में भारत की रैंक है फ्रेंड्स एट्थ, आठवीं रैंक है। और फ्रेंड्स इसमें सबसे लोअर रैंक है अफगानिस्तान की। देखिए इसमें 10 पॉइंट तक स्कोर दिया जाता है, तो 10 के करीब जिसकी, जिसका स्कोर होता है इसका मतलब कि वो सबसे ज़्यादा पीड़ित है आतंकवाद से। तो अफगानिस्तान का जो पॉइंट रहे हैं वो रहे हैं 9.592, इसका मतलब ये सबसे ज़्यादा अफेक्टेड है। Recently Suryadhar Lake was inaugurated in which state? The correct answer is option C. तो हाल ही में सूर्यधर झील का उद्घाटन ये फ्रेंड्स उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत जी द्वारा किया गया है। डोईवाला ये उत्तराखंड में ही पड़ता है। और अगर उत्तराखंड की बात करें तो यहाँ की गवर्नर हैं बेबी रानी मौर्य। यहाँ की दो कैपिटल है, देहरादून जो कि विंटर कैपिटल है और गैरसैंण जो कि समर कैपिटल है। Rajaji National Park, Jim Corbett National Park, Kalagarh Tiger Reserve, Valley of Flowers National Park, Nanda Devi National Park, ये सभी प्लेस फ्रेंड्स आप याद रखना उत्तराखंड में है। अब अगर हम उत्तराखंड से जुड़े Current Affairs की बात करें तो उत्तराखंड के सीएम ने हाल ही में आंचल अमृत योजना इसको शुरू किया है।
साथ ही friends Uttarakhand wild life board ने शिवालिक एलिफेंट रिजर्व, ये याद रखना कि कहाँ पर है, ये उत्तराखंड में है, इसको डी नोटिफाई कर दिया है क्योंकि फ्रेंड्स जो देहरादून एयरपोर्ट है जिसको जोली ग्रांट एयरपोर्ट भी कहते हैं, तो इसके एक्सपेंशन का काम सरकार चाहती है कि आगे बढ़े। तो अगर ये इसको डी नोटिफाई नहीं करेंगे तो यहाँ पर कानूनी पेच अड़ जाएंगे, क्योंकि फ्रेंड्स इसके एक्सपेंशन के लिए जो शिवालिक एलिफेंट रिजर्व है इसको डी नोटिफाई करना जरूरी है क्योंकि ये इसी इलाके में पड़ता है। साथ ही फ्रेंड्स उत्तराखंड के सीएम ने इंडिया का लॉन्गेस्ट मोटरेबल सस्पेंशन ब्रिज जो कि टिहरी लेक पे है इसको लॉन्च किया है, इसको इनॉग्रेट किया है। इसका नाम है डोबरा चांटी ब्रिज। तो यहाँ से दो चीजें याद रखना, एक तो टिहरी लेक ये उत्तराखंड में है, दूसरा इंडिया का लॉन्गेस्ट मोटरेबल सस्पेंशन ब्रिज इसका नाम है डोबरा चांटी ब्रिज, यह है उत्तराखंड में। साथ ही फ्रेंड्स उत्तराखंड में एक आसन कंजर्वेशन रिजर्व है तो इसको रामसर साइट डिक्लेयर किया गया है और ये उत्तराखंड का पहला रामसर साइट बन गया है, आसन कंजर्वेशन आसन कंजर्वेशन रिजर्व। साथ ही फ्रेंड्स उत्तराखंड के सीएम ने हाल ही में फर्स्ट पिरुल पावर प्रोजेक्ट इसको इनोग्रेट किया है। जो चीड़ के जो नुकीले पत्ते होते हैं जब वो झड़ जाते हैं तो उसको फ्रेंड्स पिरुल बोला जाता है। Which company developed the India's first indigenous 100 octane premium petrol? The correct answer is option D. तो IOCL यानी इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड ने भारत का पहला स्वदेशी 100 ऑक्टेन प्रीमियम पेट्रोल विकसित किया है। फ्रेंड जो ये ऑक्टेन रेटिंग होती है ये फ्यूल की स्टेबिलिटी को मेजर करती है जिससे कि उसकी इंजन की एफिशिएंसी बढ़ सके। Which bank has been advised by RBI to temporarily stop all launches of the Digital 2.0 program and sourcing of new credit card customers? The correct answer is option D. तो फ्रेंड्स HDFC bank को RBI द्वारा डिजिटल 2.0 प्रोग्राम के सभी लॉन्चों को रोकने और नए क्रेडिट कार्ड ग्राहकों की सोर्सिंग के लिए सलाह दी गई है। तो फ्रेंड्स ये इसलिए किया गया है क्योंकि पिछले दो साल से इसमें HDFC bank जो है इसमें काफ़ी टेक्निकल ग्लिचेस यहाँ पर नोटिस की जा रही थी, इंटरनेट आउटेज हो रहा हो जा रहा था जिससे कि मोबाइल बैंकिंग सर्विसेज और पेमेंट यूटिलिटीज़ इन सभी में दिक्कतें आ रही थी। तो इसीलिए RBI ने इस तरह की एडवाइस HDFC bank को दी है। और फ्रेंड्स अगर हम HDFC की बात करें तो फ्रेंड्स ये लार्जेस्ट क्रेडिट कार्ड इशूअर है हमारी कंट्री में, सबसे ज़्यादा क्रेडिट कार्ड यही इशू करता है बैंक। HDFC bank के CEO हैं शशिधर जगदीशन और इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। HDFC bank से जुड़े Current Affairs की बात करें फ्रेंड्स तो इसने हाल ही में फार्मर्स के लिए ई किसान धन ये ऐप लॉन्च की है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट Current Affairs है, आप इसको याद रखना। साथ ही फ्रेंड्स उड़ीसा गवर्नमेंट और HDFC bank ने हाल ही में MOU साइन किया है स्टार्टअप्स की हेल्प करने के लिए।
David Malan, who recently accomplished the highest ever rating points for batsmen in the ICC Men's T20 Players Rankings, plays for which country? The correct answer is option A. David Malan, जिन्होंने हाल ही में ICC men's T20 player ranking में बल्लेबाजों के लिए उच्चतम रेटिंग हासिल की है, ये फ्रेंड्स इंग्लैंड की ओर से खेलते हैं और इनके अब पॉइंट्स हो गए हैं नाइन फिफ्टीन पॉइंट्स। तो फ्रेंड्स ऐसा करने वाले पहले प्लेयर हैं जिन्होंने 900 पॉइंट्स क्रॉस किए हैं। साथ ही फ्रेंड्स इसी के साथ जो टी ट्वेंटी मेंस की जो रैंकिंग है क्रिकेट में, उसमें इंग्लैंड भी पहले नंबर पर आ गया है। Who won the 2020 Bahrain Grand Prix? The correct answer is option A. तो फ्रेंड्स लुइस हैमिल्टन ने बहरीन ग्रांड प्री ये खिताब जीता है। फ्रेंड्स जो ये लुइस हैमिल्टन है ये ब्रिटिश हैं, यानी ब्रिटेन के हैं और ये मर्सिडीज के लिए ड्राइविंग करते हैं। साथ ही फ्रेंड्स मैक्स वर्स्टैपन ये बेल्जियम के हैं और रेड बुल के लिए ड्राइविंग करते हैं। वाल्टेरी बोटस ये फिनलैंड के हैं और मर्सिडीज के लिए ड्राइविंग करते हैं। तो ये तीनों काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, आप याद रखना। साथ ही फ्रेंड्स ये क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है एग्जाम में कि सिल्वर स्टोन सर्किट ये किस स्पोर्ट्स से जुड़ा हुआ है, तो आंसर होगा फ्रेंड्स मोटर रेसिंग के लिए। और दूसरा क्वेश्चन ये बन जाता है कि ये किस देश में है, तो आंसर होगा इंग्लैंड में। साथ ही फ्रेंड्स लुइस हैमिल्टन की अगर बात करें तो इस साल इन्होंने कई सारे ग्रांड प्री जीते हैं, जैसे Turkish GP, Emilia Romagna GP, Portuguese GP, Eifel GP, Belgian GP, Spanish GP, British GP, Hungarian GP और स्टेरमार्क जीपी। तो ये सभी आप याद रखना, एग्जाम में इनमें से कोई भी पूछा जाए तो आंसर होगा Lewis Hamilton. Union Home Ministry selected Nongpok Sekmai as the best performing police station in the country. In which state is this police station located? The correct answer is option B. तो केंद्रीय गृह मंत्रालय ने नांगपोक शेकाई को देश के सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले पुलिस स्टेशन के रूप में चुना है। यह पुलिस स्टेशन फ्रेंड्स मणिपुर राज्य में स्थित है। और इसके बाद दूसरे नंबर पर आया है ए डब्ल्यू पी एस सुरामंगलम, जो कि तमिलनाडु के सलेम सिटी में है। और तीसरे नंबर पर है खारचांग, जो कि अरुणाचल प्रदेश में है। As per the World Malaria Report 2020, which country recorded largest reductions in malaria cases in Southeast Asia between 2000 and 2019? The correct answer is option A. विश्व मलेरिया रिपोर्ट 2020 के अनुसार भारत देश ने 2000 से 2019 के बीच दक्षिण पूर्व एशिया में मलेरिया के मामलों में सबसे बड़ी कमी दर्ज की है।
जहां पर फ्रेंड्स सन 2000 में मलेरिया के केसेस 20 मिलियन थे, तो वही ये रिड्यूस होकर 2019 में 5.6 मिलियन हो गए हैं। ये भारत की बात आपको बता रहा हूँ। और फ्रेंड्स लेकिन फिर भी अगर साउथ ईस्ट एशिया रीजन की बात की जाए तो 88% मलेरिया केसेस ये भारत से रिपोर्ट किए जाते हैं और 86% मलेरिया के कारण जो डेथ्स होती हैं वो भारत से रिकॉर्ड की जाती हैं। डब्ल्यू एच ओ के डायरेक्टर जनरल हैं डॉक्टर टेड्रोस एडनॉम गेब्रियेसस और डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर्स है जिनेवा इन स्विट्जरलैंड। डब्ल्यू एच ओ से जुड़े Current Affairs की बात करें तो हाल ही में इसी साल के अगस्त महीने में डब्ल्यू एच ओ ने अफ्रीका को पोलियो फ्री घोषित किया था। साथ ही फ्रेंड्स एक जनरल टॉपिक जल्दी से देख लेते हैं। देखिए डब्ल्यू एच ओ ने हाल ही में वैक्सीन नेशनलिज्म इसके बारे में वार्न किया था कि ये सही चीज़ नहीं है। तो क्या होता है वैक्सीन नेशनलिज्म? देखिए आपको पता है कि कोरोना जो कोविड नाइन्टीन इसकी वैक्सीन तैयार हो रही है, तो कई देशों ने जो कोरोना वैक्सीन डेवलपर जो कंपनी है जो इसको डेवलप कर रही है उनके साथ पहले ही करार कर लिया है कि हमको इतनी डोजेज आपसे चाहिए जब ये वैक्सीन तैयार हो जाएगी। तो ये एग्रीमेंट पहले ही साइन कर लिया जा चुका है। तो अब जब ये वैक्सीन बनेगी तो सबसे पहले उन वो कंपनीज इन देशों को प्रोवाइड कराएगी, जैसे यूएस हो गया और फ्रांस हो गया और रशिया हो गया, ठीक है। तो इनको सबसे पहले प्रोवाइड कराएगी। लेकिन जो जब से, सबसे ज़्यादा जो ज़रूरतमंद देश हैं, जो जो कि जो कि डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, है ना, जो इतने डेवलप नहीं हैं, तो उन कंट्रीज़ को ज़्यादा ज़रूरत है, लेकिन वो नहीं, वहाँ तक ये वैकेंसी नहीं पहुँच पाएगी, तो उनके लिए काफ़ी दिक्कत हो जाएगी। तो इसे ही कहते हैं वैक्सीन नेशनलिज्म। क्योंकि फ्रेंड्स जब ये कंपनीज किसी बड़े देशों को जो हाई इकोनॉमी कंट्रीज़ हैं उनको पहले ही प्रोवाइड करा देगी, तो फ्रेंड्स इनके पास भी इतने डोजेज नहीं बन पाएंगे क्योंकि मैन्युफैक्चर होने में टाइम लगता है। तो तब तक तो जो गरीब कंट्रीज़ हैं उनके पास पहुंच ही नहीं पाएगी वैक्सीन। तो इसीलिए ये सही बात नहीं है। तो डब्ल्यू एच ओ का कहना है कि वैक्सीन सबसे पहले वहाँ पर जानी चाहिए जहाँ पर इसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। India's first transgender children's homes will be set up in which city? The correct answer is option D. तो भारत में पहली बार ट्रांसजेंडर बच्चों के लिए घर बेंगलुरु शहर में स्थापित किए जाएंगे। India and which country signed a memorandum of understanding on intellectual property cooperation? The correct answer is option A. तो भारत और अमेरिका ने बौद्धिक संपदा सहयोग पर एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। और फ्रेंड्स ये भारत की ओर से department for promotion of industry and internal trade यानी DPIIT और यूनाइटेड स्टेट्स के Patent and trademark office, इन दोनों ने इस एग्रीमेंट को साइन किया है। फ्रेंड, जो ये department for promotion of industry and internal trade है, ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंतर्गत आता है। तो इस तरह के क्वेश्चन बन जाते हैं। अगर आप काफ़ी, अगर आप अच्छे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, बड़े एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो पूछ ले जाते हैं कि किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है ये डिपार्टमेंट। साथ ही फ्रेंड्स, अगर हम इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के बारे में जानें तो देखिए, जब कोई व्यक्ति अपनी मेहनत से किसी नई चीज़ का आविष्कार करता है तो वह चीज़ जो है उस व्यक्ति के अधिकार क्षेत्र में आ जाती है। तो कोई तीसरा व्यक्ति बिना उस व्यक्ति की अनुमति के उस आविष्कार का उपयोग नहीं कर सकता। लेकिन फ्रेंड्स, इसके लिए उस व्यक्ति को ये चाहिए कि जो उसने अपनी नई खोज जो बनाई है उसको बौद्धिक संपदा अधिकार कानून के तहत पंजीकृत जरूर करा ले। और फ्रेंड्स, जो ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स होते हैं छह तरह के होते हैं: patent, copy, trademark, design, database and trade secret. तो इनमें से हम दो तीन देख लेते हैं जो इंपॉर्टेंट है। ये तो मैंने आपको इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी बता दिया कि intellectual property refers to creations of the mind such as inventions, literary and artistic works, design and symbols, names and images used in commerce. साथ ही फ्रेंड्स, कॉपीराइट क्या होता है? तो देखिए, जैसे यूट्यूब पर आपने देखा होगा कि एक चैनल दूसरे चैनल पर कॉपीराइट स्ट्राइक डाल देता है। इसका मतलब कि वो जो वीडियो में कंटेंट है वो किसी ने, किसी दूसरे ने उसकी परमिशन के बिना उसको कॉपी कर लिया है। तो ये कहीं पर भी हो सकता है, ये बुक में भी, बुक के लिए भी हो सकता है, म्यूजिक, पेंटिंग्स, स्कल्पचर, फिल्म्स, तो कहीं पर भी है। किसी का अगर बनाया हुआ कोई कंटेंट है उसको अगर किसी ने चुरा लिया है तो वो कॉपीराइट के तहत माना जाता है। साथ ही फ्रेंड्स, फिर पेटेंट का मतलब क्या है? तो पेटेंट का मतलब है कि किसी ने अगर कोई इन्वेंशन की है, इन्वेंशन अगर की है तो उस पर उसका अधिकार है। अगर वही इन्वेंशन, अगर वही इन्वेंशन कोई और व्यक्ति अपने नाम से उसको जारी करता है तो वो पेटेंट का वायोलेशन होता है। जैसा कि इसमें लिखा भी है, a patent is an exclusive right granted for an invention which is a product और a process that provides a new way of doing something और offers a new technical solution to a problem. साथ ही फ्रेंड्स, ट्रेडमार्क क्या होता है? तो देखिए, अपने गुड्स को, जो हमने, हमारा जो गुड्स है, हमारा जो सामान है, उसको दूसरों के सामान से अलग दिखाने के लिए ट्रेडमार्क यूज किए जाते हैं। तो ये भी फ्रेंड्स इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स का हिस्सा होते हैं। एक एग्जाम में क्वेश्चन भी आया था, चार ऑप्शन दिए गए थे और पूछा गया था कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स का निम्न में से कौन सा एक हिस्सा नहीं है। तो फ्रेंड्स ये तीन थे और एक चौथा ऑप्शन मुझको याद नहीं आ रहा है, वो चौथा ऑप्शन उसमें नहीं था। Who has represented India at the 2020 Industry Transition Leadership Summit?
The correct answer is option B. 2020 industries transition leadership शिखर सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व प्रकाश जावड़ेकर जी ने किया है। तो फ्रेंड्स ये याद रखना कि जो प्रकाश जावड़ेकर जी हैं इनके पास तीन मिनिस्ट्री हैं, एक तो मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट, दूसरा है ministry of information and broadcasting और तीसरी है इनके पास ministry of heavy industries and public enterprises. तो याद रखना तीन मिनिस्ट्रीज हैं प्रकाश जावड़ेकर जी के पास। और फ्रेंड जो ये leadership group for industry transition जो ये समिट हुई है इसको भारत और स्वीडन ने मिलकर वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के साथ इसको आयोजित किया है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का जो हेडक्वार्टर्स है वो है Cologny in Switzerland. Which bank approves 190 million dollar loan for upgradation of Bengaluru power distribution system? The correct answer is option C. तो बेंगलुरु बिजली वितरण प्रणाली के उन्नयन के लिए एशियन डेवलपमेंट बैंक 190 मिलियन डॉलर ऋण को मंजूरी दी है इसने। साथ ही फ्रेंड्स अगर इनके हेडक्वार्टर्स की बात करें सभी बैंक्स के, तो वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर्स है वॉशिंगटन डीसी में। न्यू डेवलपमेंट बैंक जिसे ब्रिक्स बैंक भी कहा जाता था पहले, इसका हेडक्वार्टर्स है शंघाई में। एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर्स है मनीला में। Asian infrastructure and investment bank का हेडक्वार्टर्स है बीजिंग में। Which state or UT has got the largest solar power project named Provision of Solar Photovoltaic Power Plant 1.5 megawatt? The correct answer is option B. तो लद्दाख जो कि यूनियन टेरिटरी है, केंद्र शासित प्रदेश है, इसको provision of photovoltaic power plant 1.5 megawatt इस नाम से सबसे बड़ी सौर ऊर्जा परियोजना मिली है। Which state adopted Garbh Sanskar scheme for pregnant women? The correct answer is option D. तो गर्भवती महिलाओं के लिए गर्भ संस्कार योजना को उत्तर प्रदेश राज्य ने अपनाया है। तो फ्रेंड्स जो ये गर्भ संस्कार स्कीम है इसका मकसद ये है कि जो भी बच्चा पैदा हो उस उसमें हिंदू संस्कार इनकलकेट करना है ताकि वो हिंदू संस्कार उसमें पहले से ही आ जाएं। तो इसमें क्या होगा कि कई तरह की थेरेपीज जो प्रेग्नेंट वुमेन है उसको दी जाएंगी, जैसे कि spiritual music therapy, Veda therapy, meditation therapy, worship therapy. Uttar Pradesh की बात करें तो यहाँ के सीएम है योगी आदित्यनाथ, यहाँ की गवर्नर है आनंदीबेन पटेल जो कि मध्य प्रदेश की भी गवर्नर हैं, वहाँ पर इनको एडिशनल चार्ज दिया हुआ है। और उत्तर प्रदेश की कैपिटल है लखनऊ। साथ ही फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश से जुड़े Current Affairs की अगर हम बात करें तो अगर हम बात करें domestic tourist destination, top destination, तो उत्तर प्रदेश उसमें टॉप पर है, यानी जो डोमेस्टिक टूरिस्ट हैं सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश को विजिट करना पसंद करते हैं। साथ ही फ्रेंड्स योगी के जो साथ ही फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश के जो सीएम हैं योगी आदित्यनाथ, इन्होंने कहा है कि इंडिया की बिगेस्ट फिल्म सिटी ये नोएडा में स्थापित की जाएगी। साथ ही फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश के सीएम ने अनाउंस किया है कि बाल श्रमिक विद्या योजना ये भी हम लॉन्च करेंगे। साथ ही फ्रेंड्स, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हर घर नल योजना इसको उत्तर प्रदेश के सोनभद्र और मिर्जापुर डिस्ट्रिक्ट में लॉन्च किया है। साथ ही फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ ने you rice portal इसको लॉन्च किया है। तो you rice का मतलब है unified reimagined innovation for students empowerment. तो फ्रेंड्स, ये सभी आपके रिवीजन पर्पस के लिए हैं, ये सभी हमने अपने प्रीवियस, अ, वीडियोस में कवर किए हैं, तो आप इनको चाहे गूगल से भी सर्च करके डिटेल में पढ़ सकते हैं। साथ ही फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश की जो कीथम लेक है, जिसे सूर सरोवर भी कहते हैं, आगरा के पास है ये, तो इसको रामसर साइट का टैग मिला है। Who has been named FICCI president for 2020-21? FICCI का मतलब है federation of Indian chambers of commerce and industry. The correct answer is option C. तो 2020-21 के लिए फिक्की के जो नए प्रेसिडेंट हैं वे हैं उदय शंकर जी। और फ्रेंड्स, फिक्की की अगर बात करें तो 1927 में इसको स्थापित किया गया था। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। और फ्रेंड्स, ये largest and oldest business organisation है इंडिया में। और जो ये उदय शंकर हैं ये फ्रेंड्स संगीता रेड्डी को रिप्लेस करेंगे, सक्सीड करेंगे। Zafrullah Khan Jamali who passed away recently was the former prime minister of which country? The correct answer is option B. तो फ्रेंड्स, जफरुल्लाह खान जमाली, इनका हाल ही में निधन हुआ है। ये पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री थे। और अगर हम अब की बात करें तो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान, यहाँ के राष्ट्रपति है आरिफ अलवी और कैपिटल है इस्लामाबाद। साथ ही फ्रेंड्स, यहाँ की जो इंटेलिजेंस एजेंसी है उसका नाम है आईएसआई, इसकी फुल फॉर्म है इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस। तो ये जो फुल फॉर्म है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछी जाती है एग्जाम में। Who is the winner of the 2020 global teacher prize? The correct answer is option D. तो फ्रेंड्स, 2020 ग्लोबल टीचर प्राइज इसके विजेता हैं रंजीत सिंह दिसाले और इनको मिला है 1 मिलियन यूएस डॉलर का प्राइस। और जो ये, अ, ग्लोबल टीचर प्राइज है ये दिया जाता है वार्की फाउंडेशन द्वारा। Which company ranked first in 2020 Fortune 500 ranking list of Indian companies? The correct answer is option C. तो फ्रेंड्स, भारतीय कंपनियों की 2020 फॉर्चून 500 रैंकिंग सूची में रिलायंस इंडस्ट्रीज को पहला स्थान मिला है। और रिलायंस इंडस्ट्रीज के जो चेयरमैन और एमडी हैं ये है मुकेश अंबानी। साथ ही फ्रेंड्स, ये भी याद रखना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर हम ग्लोबल की बात करें, मतलब पूरे अगर विश्व की बात करें, तो फ्रेंड्स इसमें, अ, जो रिलायंस इंडस्ट्रीज है इसकी नाइन्टी सिक्स्थ रैंक थी। ये हाल ही का Current Affairs है, ये आप याद रखना। अभी ये वाला क्वेश्चन जो है ये तो इंडिया से रिलेटेड है, लेकिन अगर ग्लोबली हम बात करें तो रिलायंस इंडस्ट्रीज की जो रैंक रही है वो नाइन्टी सिक्स्थ रही है।
Which dictionary declared pandemic as word of the year 2020? The correct answer is option D. तो फ्रेंड्स डिक्शनरी डॉट कॉम और मेरियम वेबस्टर, इन दोनों डिक्शनरी ने जो पेंडेमिक शब्द है यानी महामारी, इसको वर्ड ऑफ द ईयर 2020 घोषित किया है। और फ्रेंड्स अगर पेंडेमिक की बात करें तो पेंडेमिक किसे कहते हैं? एक ऐसी संक्रामक बीमारी, एक ऐसी संक्रामक बीमारी को पेंडेमिक कहते हैं जो किसी एक जगह से कई देशों, महाद्वीपों या फिर दुनिया भर में फैल गई हो। जैसे फ्रेंड्स कोविड नाइन्टीन है, ये चाइना के वुहान शहर से पूरे विश्व में फैल गया है, तो इसे पेंडेमिक कहते हैं। साथ ही फ्रेंड्स अगर हम कॉलिंस डिक्शनरी की बात करें तो इसका वर्ड ऑफ द ईयर रहा है लॉकडाउन। आप सभी Current Affairs funda को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर Current Affairs की Playlist दी गई है, इसको जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड टेलीग्राम पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.